Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूं, देखिए बात करेंगे एक 7 रुपए के Penny Share के, जो कि आज Multibagger स्टॉक बन चुका है। बहुत कुछ सीखेंगे इस वीडियो के माध्यम से, रिस्क मैनेजमेंट को समझने की कोशिश करेंगे, कुछ फंडामेंटल्स देखेंगे, चार्ट्स को देखेंगे अलग अलग टाइम फ्रेम पे, और क्या कुछ चल रहा है आज स्टॉक में उसको समझने की कोशिश करेंगे डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस सेक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अभी रिसेंटली हमने सनफार्मा एडवांस से चर्चा किया था और HCL Infosys के बारे में चर्चा करी थी, और साथ में हमने सीखा था पूर्वंकारा से वीकली चार्ट पे किस तरीके से इसने कंसोलिडेशन दिया और किस तरीके से सुपर मोमेंटम एरिया में बॉक्स बनाया और उसके बाद एक बड़ी रैली आपको यहाँ पे देखने को मिली। ये हमने यहाँ पे लास्ट वीडियो में सीखा था। साथ में सन फार्मा ने किस तरीके से सुपर मोमेंटम एरिया में बॉक्स बना के एक बड़ी रैली हमको दी। आज हम बात करने वाले जिस स्टॉक इसको तसल्ली से देखना और समझने की कोशिश करना। ये एक स्टॉक है जिस पहले किसी टाइम पे स्टॉक को Penny Penny Stock कहते थे और इसका जो प्राइस था खास लेवल पे, ये लेवल देखिए, ये है 7 से 8 का प्राइस, बहुत इंपॉर्टेंट ये प्राइस था। यहाँ पे ये साइकिल स्टार्ट कर रहा था वीकली पे, बहुत इंपॉर्टेंट, और वहां से ये गया सीधे सीधे 70 के पार। मतलब सीधे सीधे आप ये मान के चलिए कि हम इस मूव को अगर यहाँ से, क्योंकि यहाँ तक मोमेंटम पिकअप हो रहा था इस कंसोलिडेशन में, 7 से 70 10 गुना का रिटर्न, और 2022 के बाद ये स्टॉक हो गया खामोश। अभी लाइमलाइट से चला गया। आज की डेट में अगर आप इस स्टॉक को देखो तो लाइमलाइट से चला गया। नाम क्या है इसका? trident. क्या नाम है? trident. और trident के स्टॉक को देखोगे आज 20,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, लेकिन मैं 2020 पे आपको लेके चलूंगा। रेवेन्यू ग्रोथ 5,000 करोड़ के पार का है ना। अभी के हिसाब से देखोगे तो 1,000 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू ग्रोथ देखिए आपको देखने को मिल रहा है। और प्रॉफिटेबिलिटी क्या थी 2019-20 में? 350 करोड़, यही इसी की रेंज में थी। अभी आप देखोगे तो प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ गई है। तो ये सारी चीज़ें, ये trident का स्टॉक लेकिन उस टाइम पे कितनी कम प्राइस पे था। तो मार्केट में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि <clears throat> हर शेयर आपको रीजनेबल प्राइस पे देखने को मिले। कई बार शेयर बहुत ही आसमानी प्राइस पे होते हैं, कई बार इस तरीके से बहुत ही कम प्राइस पे भी होते हैं और मार्केट पॉजिटिव होती है तो उनको अच्छा खासा प्राइस मिलता है। लेकिन आपको हम बार बार कहते हैं कि भाई एक बार किसी शेयर में अगर मूविंग एवरेज से दूरी बढ़ जाती है तो रिस्क बढ़ जाता है। Close to the moving average हमारे लिए अपॉर्चुनिटी बढ़िया होती है। फिर से ये स्टॉक के बारे में डिस्कशन करने इसलिए आए हैं क्योंकि पिछला जो रैली आया था एक बढ़िया वॉल्यूम के साथ आया था। करेक्शन चल रही है वीकली पे 200 SMA के इर्द गिर्द सिचुएशन आपको देखने को मिल रही है, तो इसलिए ये स्टॉक जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ में हम जब भी डिस्कशन करते हैं जो लो पॉइंट होते हैं, अगर उसके लास्ट लो पॉइंट को हम देखते हैं तो दिखता है कि यार लो तो इसने बनाया, इस लो में आप देखिए क्लियरली इक्वल लोज या एक काइंड ऑफ एक पॉजिटिविटी से आपको देखने को मिल रही है, तो इतना हमारे लिए काफ़ी नहीं है। 200 SMA weekly से रिजेक्शन था, लेकिन इसको अगर आप डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो इससे सीखेंगे। देखिए वीकली हमने देख लिया, अब डेली टाइम फ्रेम में क्योंकि पॉजिटिव साइकिल स्टार्ट हुई है और 200 SMA बहुत इंपॉर्टेंट जो है सपोर्ट का काम कर रहा है, इसीलिए ये स्टॉक रडार में है। पिछली बार जब साइकिल स्टार्ट हुई थी कुछ इसी तरीके से साइकिल स्टार्ट हुई थी 6-8 के लेवल पे, और ये था टाइम जब इसने मूव स्टार्ट किया था सितंबर 2020। फिर रैली आती है, फिर एक करेक्शन आती है जो कि अक्टूबर 2020। तो ये स्टॉक हमारे रडार में उस टाइम पे आया था और आपके सामने हमने वीडियो बना के प्रस्तुत भी किया था। 7 रुपये का पेनी स्टॉक कभी भी कर सकता है बड़ा धमाका, सितंबर 28 2020 का। और अगर मैं इसका प्राइस सेक्शन दिखाऊं तो ये था उसका प्राइस सेक्शन, देख रहे हो ना। अब आप कहोगे वाह, देख रहे हो। तो बेसिक, और ये 200 SMA की लाइन है, बेसिक्स कॉमन है, कोई नए नहीं है। उसके बाद फिर से जब वापस पुल बैक आया तो फिर से आपके सामने काफ़ी डिटेल में चर्चा की गई। अगर आपने ये दोनों वीडियो नहीं देखे तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दूंगा trident की, ये वीडियोज़ आप एक बार ज़रूर देखें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा trident के इन वीडियोज़ से। जब trident की इन वीडियोज़ को जब आप देखोगे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि प्राइस तब तक अप्रिशिएट नहीं हुआ था। और आज की डेट में फिर से trident इसी कारणवश जो पहले हमको साइकिल देखने को मिली थी फिर से रडार में। और अभी देखिए, अब आप खुद सोचिए, मान लो आप बहुत दूर यहाँ पे एंट्री लेते हो स्टॉक में, यानी कि आपने एंट्री ली इन एरियाज में, ऑल टाइम हाई में 70 के लेवल पे आपने एंट्री ली, और अब अभी ये जो लो बनाया इसने 25 का, तो आपको लगेगा यार कितना लॉस हो गया है ना। और आपने अगर रिस्क मैनेजमेंट रखा ही नहीं तो क्लियरली लगेगा नहीं। 70 मान लो 1000 शेयर आपने लगे 70,000 और यहाँ पे कितने बचे 25,000। तो मार्केट में ऐसी सिचुएशन भी होती है, इसके लिए हम आपको बार बार कहते हैं कि रिस्क मैनेजमेंट की है। तो मान लो अगर मैं यहाँ पे 38 पे एंट्री ले रहा हूँ, मुझे पता है भाई मैं जो है निकल जाऊँगा 32 पे, यानी कि मेरा पर 1000 का यहाँ पे अगर मैं 1000 शेयर खरीदता हूँ तो 6,000 का ही लॉस है। और अगर मैं यहाँ पे 6,000 का लॉस लेने को तैयार नहीं हूँ, मात्र 3,000 के लॉस के साथ जाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, शेयर की क्वांटिटी को हाफ करके 500 शेयर खरीदने की कोशिश करूंगा as per my loss. So this is really important. मैं बार बार आपको इसी के बारे में, पोजीशन साइजिंग के बारे में, रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं, और उसका मेजर कारण यही है। उसका मेजर कारण क्या है, क्योंकि जब इस तरीके से सिचुएशन आती है और ये बड़े बड़े लॉसेस, आप टाइम देखिए, एक तो जो प्राइस है वो नीचे गिर रहा है, दूसरा कितना टाइम यहाँ पे आपको लग रहा है, आपने एंट्री ली मान लो इन लेवल पे 2022 की स्टार्टिंग में, और ये लेवल देखिए ऑलमोस्ट 1.5 साल आपका पैसा तो ब्लॉक रहा ही रहा, लेकिन पैसे की वैल्यू भी काफ़ी नीचे आई है कि नहीं। तो दो सिचुएशन है। अगर मान लो यहाँ पे जैसे हम बात कर रहे थे 7 रुपये के आसपास, तो आपको पता है कि अगर आप 1000 शेयर खरीद रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस कितना है, 2000 का लॉस यहाँ पे क्लियरली आपको देखने को मिल रहा है as per the deep stop loss, है कि नहीं है। जब ये पुल बैक में आया, अब आपको पता है भाई ये आपका अगर यहाँ पे एंट्री ले रहे हो तो आपका डीप स्टॉप लॉस क्या है, या फिर ये स्विंग हाई एंट्री यहाँ पे ले रहे हो तो ये स्टॉप लॉस क्या है आपका। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है रिस्क को समझना। यही बार बार आपको कहा जाता है कि risk management is the key in market. तो लॉसेस को जरूर देखना है। एंट्री से पहले आपको ये डिफाइंड होना चाहिए कि मैं इस स्टॉक में मैं इस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट में कितना लॉस लेने को तैयार हूँ। सो ये आपको प्रिपेयर करता है कि उस स्टॉक में कितने लंबे टाइम तक आप बने रह सकते हो।
और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब लॉसेस डिफाइन नहीं होते हैं तो एक दिमाग में अनसर्टेनिटी होती है, अब निकलूँ कब निकलूँ, नीचे गिर रहा है कब निकलूँ, है ना। लेकिन जब आपका लॉसेस डिफाइन है, मान लो आपने एंट्री ले ली 70 पे, आपने कहा भाई मैं 50 पे निकल जाऊंगा, मेरा इतना ही कैपेसिटी है, तो आप निकल गए। जैसे ही आपका प्राइस के अराउंड क्लोजिंग आई, उससे नीचे क्लोजिंग आई, तो आप क्या हुआ, निकल गए। So this is really important to understand. Closing आई, आप निकल गए, क्यों? क्योंकि आपको पता है भाई क्लोजिंग आ चुकी है मेरे प्राइस के नीचे, मुझे निकलना है, मैंने ये डिफाइन किया था एंट्री के टाइम पे। तो इसीलिए जब ये चीज़ें क्लियर होती हैं तभी आप जब डिसीजन मेकिंग की बारी होती है तो उस टाइम पे आप झिझकते नहीं हो और ऐसे फॉल से आप क्लियरली अपने आप को दूर रखते हो। आज नहीं तो कल आप उसमें से निकल गए, क्यों? क्योंकि आपका जो प्लान था वो फेल हो चुका है। फिलहाल आपका प्लान फेल हो चुका है, अगर आपका प्लान फिर से वापस बनेगा तो that will be a separate, that will be a new opportunity. तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। Trident के बारे में हमने बहुत कुछ सीखा समझा, और मैं आपको यही कहूँगा, देखिए ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस के से माध्यम से आपको कॉन्फिडेंस दिलाएंगी, तो इसलिए प्रैक्टिस ज़रूर करें, चाहे वो रेगुलर एक्सरसाइज हो चाहे वो डेली एक्सरसाइज हो। जैसे मैं अभी आपको कह रहा था कि अगर आप दिन के 200 स्टॉक्स को उठाते हो, 200 स्टॉक्स और 4 चार्ट आपके पास होते हैं, मंथली, वीकली, डेली और आवरली, मतलब सीधे सीधे आप पता है कितने, 800, 200 इंटू 4 चार्ट, 800 चार्ट्स को कवर कर रहे हो। सोचिए अगर 10 दिन भी कवर कर रहे हो तो कितने आपके चार्ट्स हो जाते हैं, है कि नहीं है? 800 इंटू 10 दिन आपको 8000 चार्ट्स आपकी नज़रों से निकलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, ये छोटी छोटी चीज़ें ज़रूर है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा समझना सीखना। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस सेक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। And thank you for watching the video.